इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत इसी स्थिती जिसमें छोटी कीड़े आपकी तवचा को संक्रमित करते हैं और बीमार बनाते हैं। यह दवा कीटों यानी की माइट्स और उनके अंडे को मार कर काम करती है। स्क्याप्या लोशन कैसे और कितनी मात्रा में लेना है। इस बारे में आपके डॉक्टर आपको विस्तार से समझाएंगे। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप इसे सही तरीके से लें। दवा के साथ आने वाले निर्देशों को पड़ें। उप्योग करने से पहले आप सपताह तक खुजली रह सकता है। यह शायद मृत माइट्स के लिए अलजिक प्रतिक्रिया है और इलाज के विफल होने का संकेत नहीं है। सबसे सामाने साइड इफेक्ट में जहां दवा लगाई गई है वहां हलकी जलन, चुभन या टिंगलिंग शामिल हैं। आमतोर पर अधिकांच साइड इफेक्ट हलकी तीवरता के होते हैं तथा हर कोई इनसे प्रभावित नहीं होता है। यदि आपको तवचा की कोई समस्या है या दवाओं, भोजन या अन्यपदार्थों से अलजी है या आपको अस्थमा है तो इसका इस्तिमाल करने से पहले डॉक्टर को बताएं। हाला कि इस दवा को आमतोर पर सुरक्षित माना जाता है लेकिन अगर आप गर्भवती है या स्तनपान करवा रही है तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी ल